Hello students, I am Adarsh Tiwari and welcome to Step Up Academy. तो आप लोगों के लिए मैं लेकर आया हूं आपकी मोस्ट डिमांडेड जो सीरीज थी rd sharma का सॉल्यूशन, तो उसका वीडियो नंबर 2। यहां पर हम Exercise 1.2 को सॉल्व कर रहे हैं Sets चैप्टर की। 1.1 मैंने सॉल्व कर लिया है आपके लिए, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप उसको प्लीज जाकर देख लें। और हम बढ़ते हैं आगे। आप लोग डिमांड करते हो, मैं आप लोगों के लिए सब कुछ लेकर आता हूँ, ठीक है। तो Exercise 1.2 जल्दी से यहाँ पर सॉल्व करेंगे। आपको पता है कि जो सेट चैप्टर है वो वैसे ही बहुत ईजी है। आप लोगों के लिए NCERT ने वैसे ही बहुत सारी चीज़ डिलीट कर दी हैं। और अब ये जो Exercise 1.1 और 1.2 है ना यहाँ पर, ये तो यार बच्चों का खेल है, लेकिन फिर भी अब क्वेश्चंस दिए हुए हैं और कई लोगों को इसमें भी डाउट आ जाते हैं, तो आप लोगों के लिए मैं सब कुछ सॉल्व करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम बहुत इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करने वाले हैं। एक ही एक टाइप की सेम पैटर्न के जो बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं तो उनमें सारे क्वेश्चंस नहीं करेंगे हम, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, आपको पता है। मैं आपके लिए यहाँ पर भरोसा रखना, हर वो क्वेश्चन सॉल्व करूंगा जो आपके एग्जाम में काम आएगा, ठीक है। और जो मुझे लगेगा भाई रिपीट हो रहा है तो आप खुद कर लीजिएगा, अगर आपसे फिर भी नहीं बनता तो डाउट आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन पर कभी भी। कोशिश है कि सारे क्वेश्चंस टाइप के, मतलब मैक्सिमम सारे क्वेश्चंस कवर कर लूं मैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, describe the following sets in roster form. तो अब दो तरीके के फॉर्म होते हैं डिस्क्राइब करने के सेट को, आपको पता है ये सारी चीजें हमने डिटेल में आप लोगों को एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो प्लीज प्लेलिस्ट है उसकी बनी हुई, आप वीडियोस जाइए जाकर सब कुछ देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला गया है, इस सेट को रोस्टर फॉर्म में आपको लिखना है, ठीक है। दो तरीके होते हैं, रोस्टर फॉर्म और set builder form. Roster form में क्या करते हैं कि हम सारे एलिमेंट्स को कॉमा से सेपरेट करके लिस्ट कर देते हैं, और सेट बिल्डर फॉर्म में क्या करते हैं, हम एक डेफिनेशन देते हैं, ठीक है। एक वहां पर जिस प्रॉपर्टी से पूरे के पूरे एलिमेंट्स बंधे हुए हैं उस प्रॉपर्टी को लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सेट बिल्डर फॉर्म में sets दिए हुए हैं, आपको इसको एलिमेंट्स के फॉर्म में, मतलब कि रोस्टर फॉर्म में लिखना है। क्या बोला जा रहा है, x such that x is a letter, ये जो दो बिंदु होते हैं इसको सच दैट बोलते हैं, ठीक है। X is a letter before E in the English alphabet, तो भैया ई से पहले आने वाले सारे लेटर्स को यहां पर मेंशन कर दो। तो कौन कौन से लेटर आते हैं भैया, एक आता है A B C D. E को नहीं रखना है क्योंकि आपको बोला गया है ई से पहले आने वाले, बिफोर ई बोला है, ठीक है। तो ई के पहले आने वाले ए बी सी डी को आपने यहां पर मेंशन कर दिया, आंसर आ गया आपका। यही है आपका रोस्टर फॉर्म। सारे एलिमेंट्स को आपने कॉमा सेपरेट करके करली ब्रैकेट के अंदर लिख दिया, रोस्टर फॉर्म आ गया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, x belongs to n, तो x क्या है, नेचुरल नंबर है। एक कैपिटल N जो होता है वो क्या होता है, नेचुरल नंबर को डिनोट करता है, ठीक है। तो x नेचुरल नंबर को बिलोंग करता है और जो x का स्क्वायर होगा वो 25 से हमेशा छोटा होगा। तो कौन कौन से ऐसे नंबर हैं जो कि नेचुरल नंबर हैं और उनका स्क्वायर 25 से छोटा है, 1 2 3 4, क्योंकि 5 का 25 हो जाएगा और उसके बाद के सारे नंबर्स का उससे ज्यादा हो जाएगा। 4 का 16 होता है और यहीं तक ही ऐसे नंबर्स हैं जिनका स्क्वायर जो होगा वो 25 से छोटा होगा, ठीक है। तो यहां पर आप लिखोगे 1 2 3 4, क्या फाइव आ सकता है इसमें? तो आप बोलोगे नहीं आ सकता क्योंकि फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और यहाँ पर सिर्फ लेस देन का साइन है, लेस देन और इक्वल टू का साइन नहीं है, ठीक है, तो इक्वल वाला आप नहीं रख सकते। <coughs> सॉरी। अब नेक्स्ट है x belongs to natural number again, x is a prime number और x जो है एक प्राइम नंबर बोला गया है आपसे और टेन और ट्वेंटी के बीच में है, मतलब कि टेन से छोटा प्राइम नंबर नहीं चाहिए, ट्वेंटी से बड़ा प्राइम नंबर नहीं चाहिए, तो प्राइम नंबर चाहिए टेन और ट्वेंटी के बीच में। तो आपको पता है इसमें कौन कौन से आते हैं भैया, एक तो इलेवन आता है, then thirteen, then seventeen, then nineteen, ये सारे नंबर्स हैं जो कि प्राइम है और टेन और ट्वेंटी के बीच में आ रहे हैं, तो अपना आंसर यही है, ठीक है। अब यहां पर बोल रहा है x जो है वो नेचुरल नंबर है, n जो है वो भी नेचुरल नंबर है और x जो है वो टू एन के बराबर है। टू एन का मतलब क्या हुआ, अगर स्मॉल एन नेचुरल नंबर्स को बिलोंग करता है तो x जो है वो टू इंटू दैट नंबर के बराबर है। नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होता है तो x कहां से स्टार्ट होगा, तो जब नेचुरल नंबर n वन होगा तो x हो जाएगा two, two into one is two. जब n की वैल्यू टू होगी तो x हो जाएगा टू इंटू टू यानी कि फोर, <clears throat> देन n की वैल्यू थ्री होगी तो ये सिक्स हो जाएगा और ऐसे ही चलता जाएगा टू के टेबल में सारे इवन नंबर्स। और ये डॉट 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 हमें शो करेगा कि ये कहां तक जाएगा, इनफाइनाइट तक, क्योंकि यहां पर इसकी कोई लिमिट नहीं दी हुई है कि कहां तक जाना है आपको, अपर लिमिट कुछ भी नहीं दी हुई है। क्लियर है? टू से क्यों स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि भैया n जो है स्मॉल एन वो नेचुरल नंबर को बिलोंग कर रहा है और नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होता है। जब यहां पर n की वैल्यू वन डालोगे आप मिनिमम तो x की वैल्यू आएगी टू इंटू वन यानी टू, तो वो टू से स्टार्ट होगा। <coughs> सॉरी, बात समझ में आ रही है? चलो अब फिफ्थ वाला, फिफ्थ वाला क्या बोल रहा है, x belongs to R, x greater than x। क्या कोई नंबर खुद से बड़ा हो सकता है? रियल नंबर बोल रहा है वो, और बोल रहा है कि भैया एक नंबर ऐसा जो खुद से ही ज्यादा हो, पॉसिबल है? तो आप बोलोगे नहीं है पॉसिबल यार, ऐसा कोई नंबर नहीं हो सकता जो खुद से ज्यादा होगा। तो यहां पर इस सेट का जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, फाइव। ठीक है, ये आप लिख सकते हो भैया, कोई भी नहीं, इस सेट के अंदर कोई एलिमेंट नहीं आ रहा है। ठीक है, अब क्या है, x such that x is a prime number which is a divisor of 60। <coughs> Sorry, तो x को ऐसे प्राइम नंबर चाहिए हैं जो कि 60 के डिवाइजर हों। तो 60 के डिवाइजर सबसे पहले मैं लिखता हूं कौन कौन से होते हैं यार। ठीक है, यहां पर थोड़ा सा लिख दें अपन, मैं लिखता हूं वन इंटू सिक्सटी, सिक्सटी होता है, टू इंटू थर्टी होता है, थ्री इंटू ट्वेंटी होता है, देन फोर इंटू फिफ्टीन होता है, Then five into twelve होता है, सिक्स इंटू टेन होता है, देन सेवन से नहीं होता, एट से नहीं होता, नाइन से नहीं होता, टेन इंटू सिक्स, मतलब इतने ही फैक्टर्स हैं इसके। अब इसमें प्राइम नंबर्स कौन कौन से ये देख लेते हैं, ठीक है। One is neither prime nor composite, two is a prime number, three is a prime number, five is a prime number. इनके अलावा कोई प्राइम है क्या? नहीं है, ठीक है। तो भैया वन से लेकर जितने भी सारे सिक्सटी तक जितने इसके फैक्टर्स आ रहे थे सिक्सटी के, उनमें प्राइम नंबर्स है टू, थ्री एंड फाइव। तो यहाँ पर हमें सिर्फ वो प्राइम डिवाइजर्स चाहिए सिक्सटी के। तो यहाँ पर आपको लिखा हुआ है प्राइम डिवाइजर ऑफ सिक्सटी, तो यहाँ पर सिर्फ आंसर आएगा टू कॉमा थ्री कॉमा फाइव। बात क्लियर है? अब नेक्स्ट क्या बोल रहा है, x is a two digit number such that sum of its digit is eight. तो x एक टू डिजिट नंबर है और उनका जो सम है वो क्या है, वो एट हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले तो टू डिजिट नंबर है, तो वन से लेकर नाइन तक का कोई नंबर नहीं आ सकता इसमें, ठीक है। अब क्या टेन से लेकर ट्वेंटी तक के बीच में कोई डिजिट का नंबर से, आ, सम सेम होगा, सम जो होगा वो एट होगा? तो आप बोलोगे बिल्कुल होगा। किसका किसका? तो सबसे पहले तो भैया सेवनटीन आ जाएगा, वन प्लस सेवन कितना हो जाएगा, एट। उसके बाद twenty six, then thirty five, then forty four, then fifty three, then sixty two, then seventy one, then eighty. तो भैया इतने सारे टू डिजिट्स नंबर होंगे जिनका सम जो आएगा वो कितना आएगा, एट आएगा। इसके बाद तो भाई नाइन वाली लाइन में तो नाइन तो खुद ही एट से बड़ा हो जाता है, तो यहाँ पर और कोई भी नंबर ऐसा नहीं आएगा जिनका सम जो हो कैसा हो, एट हो, ठीक है। तो ये सेवंथ वाले का आंसर है भैया, यहाँ पर लिख लो। क्लियर है? अब क्या होता है, set of all letters in the word trigonometry. तो ट्रिग्नोमेट्री के सारे लेटर्स, सॉरी, आपको ये बात पता है कि यहां पर हम किसी भी लेटर को रिपीट नहीं करते। तो एक बार टी लिख देता हूं, एक बार आर लिख देता हूं, एक बार आई, एक बार जी, एक बार ए ओ, एक बार एन, ओ दोबारा आ रहा है वो लिखने की जरूरत नहीं है, एक बार एम, एक बार ई, देन टी आप पहले लिख चुके हो, आर आप पहले लिख चुके हो, और वाई। ट्रिगोनोमे ये जो है भैया आपका ये है set of letters of the word trigonometry, ठीक है। जो दो दोबारा आ रहे हैं उनको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं, एक ही बार हर एक एलिमेंट को आप लिस्ट करते हो, ठीक है। अब बेटर का, तो बेटर में भैया क्या हो जाएगा, B E T R, E दो बार आ रहा था तो उसको नहीं लिखा, टी दो बार आ रहा था तो उसको नहीं लिखा। क्लियर है? तो ये सारे क्वेश्चंस जो है यहां पर इस पेज में दिख रहे हैं आपको, वो अपन ने कर लिए हैं सॉल्व। इसको क्लियर करके आगे बढ़ते हैं।
तो नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, describe the following sets in the set builder form. तो अब इन sets को आपको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है। क्लियर है? तो सेट बिल्डर फॉर्म में बड़ा ही आसान है। ए सेट कहां से कहां तक है भैया, कहां से कहां तक है, वन से लेके सिक्स तक है। तो आप क्या लिख सकते हो, तो आप लिख सकते हो x सच दैट, ए में क्या आ रहा है, सारे x आ रहे हैं, जहां पर x क्या है वो n के इक्वल है, और n की वैल्यू कहां से कहां तक है, वन से सिक्स तक, और n किसको बिलोंग कर रहा है, नेचुरल नंबर को। ठीक है, n किसको बिलोंग कर रहा है, नेचुरल नंबर को बिलोंग कर रहा है, और n की वैल्यू ऐसी कुछ है भाई अपनी, अपन ने लिख दिया x की वैल्यू n है। यहां पर आप चाहो तो सिर्फ और सिर्फ x में भी लिख सकते हो, x इक्वल्स टू एन लिखने की जरूरत नहीं है, यहां पर सिर्फ x डालो, इसके बाद यहां पर हर जगह x लिख दो तो भी काम हो जाएगा आपका। ठीक है, बाकी ऐसा लिखने की इसलिए आदत मैं बनाता हूं क्योंकि हम इन जनरल x को अगर n के टर्म्स में रिप्रेजेंट करते हैं तो वो आदत हमें हर क्वेश्चन को सॉल्व करवा देती है। ठीक है, <coughs> सॉरी, अब b वाला क्या है भाई, one, one by two, one by three, one by four, one by five, और ऐसा ही वो चलता जा रहा है। क्लियर है, यहां पर कोई दिक्कत है? चलो, तो अब यहां पर आप लिखोगे b is equals to x such that x equals to 1 by n। ठीक है, और n की वैल्यू कहां से कहां तक है भैया, n की वैल्यू तो भाई वन, पहले वन बाय वन है, वन को वन बाय वन बोल सकते हैं, फिर one two three four five, denominator बढ़ती जा रही है इनफाइनाइट टाइम्स, तो आप बोलोगे सीधे n belongs to natural number. N natural number को बिलोंग करता तो सबसे पहले x की वैल्यू हो जाएगी one upon one, then one upon two, then one upon three, then one upon four, और ये चलता जाएगा। आपको समझ में आ रही है ना बात? यहां पर n की वैल्यू नेचुरल नंबर्स को बिलोंग कर रही है, नेचुरल नंबर्स वन से स्टार्ट होते हैं, इनफाइनाइट तक जाते हैं। तो यहां पर x की वैल्यू क्या क्या आ जाएगी, तो यहां पर x की वैल्यू आएगी वन अपॉन एन, सबसे पहले क्या आएगा वन, देन नेचुरल नंबर है तो n दूसरा क्या हो जाएगा टू, तो वन अपॉन टू हो जाएगा x, then one upon three हो जाएगा, और ऐसे चलते जाएगी, ये सारी वैल्यूज आ जाएंगी उसमें। ठीक है, अब c वाला क्या बोल रहा है, zero three six nine twelve, तो zero three six nine twelve आपको पता है ये सारे थ्री के मल्टीपल्स हैं, three into one, three into two, three into three, three into four, तो आप लिखोगे x such that x equals to three n, n belongs to whole number. W, W मतलब होल नंबर। अब क्या बोला आपने, n जो है वो होल नंबर को बिलोंग कर रहा है, तो कहां से स्टार्ट होगा, जीरो से स्टार्ट होगा। n जब जीरो होगा तो x हो जाएगा थ्री इंटू जीरो, मतलब पहला नंबर मिल जाएगा जीरो। देन n जब वन होगा तो x हो जाएगा थ्री इंटू वन, दूसरा नंबर मिल जाएगा three, then six, then nine, then twelve, ऐसे ही आता जाएगा। हरी बात समझ में? अब नेक्स्ट क्या है, डी है टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर, बहुत ही आसान है यार। तो आप डी को लिखोगे सीधे क्या, X such that x कहां से कहां तक है भैया, 10 से 15 के बीच में है और x बिलोंग करता है नेचुरल नंबर को। बात खत्म। हमने यहां पर n से इक्वेट नहीं किया, डायरेक्टली लिख दिया x सच दैट x जो है वो कहां से कहां तक है, 10 से 15 के बीच में है। तो गिनतियां आ जाएंगी 10, 11, 12, 13, 14, 15 और x किसको बिलोंग कर रहा है, नेचुरल नंबर को, इसलिए इनके बीच के पॉइंट्स वाले नंबर नहीं आ रहे। रियल नंबर अगर लिखता है यहाँ पर तो इनके बीच के पॉइंट्स वाले नंबर भी आ जाते। हमको सिर्फ चाहिए थे 10, 11, 12 डिस्क्रीट नंबर सारे, तो हमने क्या कर दिया, उसको नेचुरल नंबर को बिलोंग करवा दिया। ठीक है, अब e is equal to 0, sorry थोड़ा सा गला मेरा नासाज है तो उसके लिए तबीयत खराब है, तो उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ अगर आप लोगों के हेडफोन में बहुत ज़्यादा ज़ोर से आवाज़ आ गई हो तो। ठीक है, चलो ई वाला क्या है, ई को डायरेक्टली आप लिखोगे x such that x equals to 0, बस बात खत्म, और कुछ करना ही नहीं है। x कितना है, सिर्फ 0 है, क्या लिख दोगे, 0 आएगा आंसर बस। ठीक है, अब क्या सिक्स्थ वाला 1 4 9 16 एंड 100 अप टू 100, 1 फिर 4 फिर 9 फिर 16, ये सब क्या है, स्क्वायर्स हैं, स्क्वायर्स है ना, 1 बी 1 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर, ये 10 का स्क्वायर। तो चलेगा भैया एफ वाला कहाँ तक, x such that x equals to n square, n कहाँ से कहाँ तक है, 1 से लेके 10 के बीच में, n belongs to natural number. बात क्लियर है। अब यहां पर लेस देन इक्वल टू लगा रहा हूं इसलिए 1 और 10 लगा रहा हूं। अगर लेस देन और ग्रेटर देन के साइन बस होता तो 0 से लेके 11 तक कर देता, क्योंकि 0 और 11 को अपन को कंसिडर नहीं करना, तो उससे नीचे वाले सारे नंबर को कंसिडर करते हैं आप। बाकी आप ऐसा लिखो, बहुत आसानी से सारी चीजें हो जाती हैं सॉल्व। अगला है 2 4 6 8, ये मैं नहीं बताने वाला हूँ, ये बहुत आसान है। x इक्वल टू एन लिख दो यार, खत्म है, उसमें क्या बताना है यार, बता दूं। चलो तो ये हो जाएगा x such that x equals to two n। अब यहां पर n की कोई लिमिट देने की जरूरत नहीं है, नेचुरल नंबर सारे लिख दो क्योंकि अप टू इन्फिनाइट जा रहा है। ठीक है, तो आप लिखोगे n belongs to natural number। n की वैल्यू 1 से स्टार्ट होगी तो x की वैल्यू 2 से स्टार्ट होगी। ठीक है, अब दूसरा है 5, 25, 125, 625, ये 5 की पावर, ठीक है, सारी की सारी बढ़ती जा रही हैं, तो <clears throat> h वाला हो जाएगा x such that x equals to 5 की पावर n, n कहां से कहां तक, 1 से लेकर 1 2 3 4 तक।
ये सारे के सारे सेट बिल्डर फॉर्म में आपने लिख दिए। तो बात क्लियर है, कोई दिक्कत है यहां पर? चलो तो आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर बोल रहा है भाई कि इन सारे sets के एलिमेंट को लिस्ट कर दो। ये आपको सेट बिल्डर फॉर्म में दिए हुए हैं, आपको क्या करना है, इसको रोस्टर फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो x square less than equal to ten, तो ऐसे नंबर जिसका स्क्वायर टेन से छोटा होता हो, कौन से नंबर होते हैं भाई, इंटीजर को बिलोंग कर रहे हैं ये, तो कौन से नंबर होते हैं ऐसे जिनका स्क्वायर टेन से छोटा होता है? तो आप बोलोगे ऐसा नंबर होता है वन टू थ्री, इन सबके स्क्वायर टेन से छोटे होते हैं, और minus one minus two minus three, इनके स्क्वायर भी क्या होते हैं, टेन से छोटे होते हैं, क्योंकि यहाँ पर z मतलब इंटीजर को बिलोंग कर रहा था और इंटीजर का स्क्वायर भी पॉजिटिव ही होता है। माइनस वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, माइनस टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा। इन तीनों का स्क्वायर कैसा होगा, टेन से छोटा होगा। जैसे इनसे बड़ा करोगे आप फोर पे जाओगे तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो जाएगा, जो कि टेन से बड़ा हो जाएगा, तो उसको आप इंक्लूड नहीं कर सकते, ठीक है। अब x such that x equals to one upon two n minus one, और वन से लेके फाइव तक के बीच में है भैया ये सब, ठीक है। <coughs> सॉरी, वन से लेके फाइव तक के बीच में x equals to two n minus one है, one upon two n minus one. तो जब x वन होगा, सॉरी एन वन होगा, जब एन वन होगा तो क्या हो जाएगा, one upon two minus one, two minus one होता है वन, ठीक है। जब मैं इसको सॉल्व कर लेता हूं अच्छे से, क्या दिया हुआ है, x equals to one upon two n minus one, तो आप बोलते हो n इक्वल्स टू वन, तो x हो जाएगा one upon two into one minus one, यानी कि वन अपॉन वन, यानी कि वन, टू इंटू वन होता है टू, टू माइनस वन होता है वन, ठीक है। तो ये तो वन आ गया भैया। फिर x की वैल्यू जब n कितना होगा टू, तो x हो जाएगा one upon two into two minus one, यानी वन अपॉन थ्री। जब n की वैल्यू कितनी होगी थ्री, तो x हो जाएगा one upon two into three minus one, यानी कि one by five. Then x हो जाएगा वन बाय सेवन जब n हो जाएगा फोर, और जब n हो जाएगा फाइव तो x हो जाएगा वन बाय नाइन। तो कहां तक जाएगी value, one, one by three, one by five, one by seven, one by nine तक, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप लिख दो यहां पर, one, one by three, one by five, one by seven, one by nine. X की अलग अलग वैल्यूज निकाल गए, निकाल ली अपन ने n की अलग अलग वैल्यूज पुट करके, ठीक है। अच्छा एक बात याद रखना, यहां पर इनको n belongs to natural number देना चाहिए था, क्योंकि हम यहां पर अगर n की वैल्यू पॉइंट्स में रख देंगे तो फिर इसके इनफाइनाइट आंसर्स आएंगे, आप सारे को लिस्ट नहीं कर सकते, तो इसके आगे यहाँ पर इनको नेचुरल नंबर को बिलोंग करवाना चाहिए था, क्योंकि वन से फाइव के बीच में तो वरना इन्फानाइट नंबर्स आते हैं। ठीक है, चलो अब सी वाला बोल रहा है x is an integer और माइनस वन बाय टू से नाइन बाय टू के बीच में है। तो माइनस वन बाय टू होता है जीरो पॉइंट फाइव माइनस का, इससे बड़ा इंटीजर चाहिए अपन को, तो वो होता है जीरो। तो x की वैल्यू जीरो से स्टार्ट हो रही है। देन नाइन बाय टू होता है फोर पॉइंट फाइव, तो फोर पॉइंट फाइव से छोटा इंटीजर चाहिए तो वो होता है फोर, तो जीरो से स्टार्ट होकर फोर तक जाएगी। तो ये रहे आपके सारे नंबर्स। ठीक है, अब बोल रहा है x is a vowel in the word equation. Equation में कौन कौन से वॉवल्स आते हैं देख लेते हैं। एक तो आ रहा है ए ई आई ओ यू, ओ हो सारे आ रहे हैं। वाह यार, इक्वेशन तो एक नंबर वर्ड है जिसमें सारे वॉवल्स आते हैं। तो चलो सबसे पहले एक आंसर दो मुझे कमेंट सेक्शन पर, सबसे छोटा ऐसा वर्ड कौन सा है, मतलब मीनिंग वाला वर्ड होना चाहिए, हर कुछ मत बना देना, ठीक है। सबसे छोटा ऐसा वर्ड जिसमें सारे वॉवल्स आते हैं, कमेंट सेक्शन पर आंसर देना, ठीक है। चलो, X is a month of year not having thirty one days. तो एक ऐसे, मतलब ऐसे महीनों का यहाँ पर सेट बनाने जो थर्टी वन डेज नहीं है, तो आपको याद है वो hindi में बोलते हैं सी अप जून नव तीस के, मतलब सितंबर अप्रैल जून नवंबर तीस के होते हैं, बाकी सब इकतीस, अट्ठाईस की फरवरी चौंतीस उनतीस, ये hindi में हमको याद करवाते थे। और English में कैसे बोलते थे तो वो English नहीं, खैर उसका कोई लैंग्वेज ही नहीं है, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई ऐसे। तो जो नीचे आते थे उसमें तीस होते थे, ठीक है, या तीस से कम होते थे। तो आपको यहाँ पर बोलना भैया जिसमें तीस नहीं है। सबसे पहला होता है फेब, देन होता है अप्रैल, देन होता है जून, देन होता है सितंबर, देन होता है नवंबर। ये सारे ऐसे ईयर हैं जिसमें थर्टी वन डेज नहीं होते हैं, थर्टी होते हैं या फिर थर्टी से भी कम होते हैं फेब में, ठीक है। अब क्या बोल रहे हैं, X is a letter of the word Mississippi. तो मिसिसिपी का लेटर है भैया एम आई एस पी, बस एम एक बार, आई एक बार, भले चार आ रहा है तो क्या हुआ, एस एक बार और पी एक बार। ये सारे के सारे लेटर्स आपने यहां पर मेंशन कर दिए, क्लियर है। चलो अब मैच द फॉलोइंग बोल रहा है अपन से, match each of the sets on the left in the roster form with same set on the right described in the set builder form. ठीक है भैया, यहां पर आपके पास रोस्टर फॉर्म में दिया हुआ है, यहां पर आपको सेट बिल्डर फॉर्म में दिया हुआ है। फटाक से पहले तो आंसर मेरे को कमेंट सेक्शन पर लिख कर बताओ, पॉज करो, कमेंट सेक्शन पर आंसर दो।
ठीक है, चलो मैं बताता हूँ, लेकिन मैं चेक करूंगा आप लोगों ने आंसर दिया है कि नहीं, याद रखना। और इस बात को मैं बार बार बोलता हूँ, जो सबसे ज्यादा आंसर करेगा, जितने भी क्वेश्चंस मैं बीच बीच में देता हूँ, जो भी सबसे ज्यादा आंसर करेगा उसको मिलेगा Step Up Academy की तरफ से gift hamper at the end of this session. Clear है? तो भैया लीडर बोर्ड पे अपने पॉइंट्स बढ़ाते जाओ। एप्पल, मतलब देख के समझ में आ रहा है, एप्पल ए पी एल ई, तो ये letter of the word apple होना चाहिए, ये सिक्स्थ वाला मैच कर दो भैया। फाइव और माइनस फाइव किसका सॉल्यूशन आ रहा है? तो x square minus twenty five equal to zero, आप जानते हो x square minus twenty five equal to zero को जब सॉल्व करोगे तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू ट्वेंटी फाइव, एक्स की वैल्यू प्लस माइनस फाइव। तो कौन सा है? ये वाला। नाउ जीरो इसका आंसर आना चाहिए, जीरो ये रहा, x plus five equals to five है, इसको जब सॉल्व करोगे आप तो x equals to five minus five यानी कि जीरो। तो जीरो वाला सेट कौन सा है? फर्स्ट है। Then one two five and ten, तो बचा कौन कौन सा है? सेकंड थर्ड फोर्थ ना, ठीक है। X is a prime natural number and a divisor of ten, ठीक है भैया। हो ये तो टू फाइव आएगा, प्राइम नेचुरल नंबर चाहिए ना अपन को, ठीक है। तो वन टू फाइव एंड टेन आएगा। X is a natural number and divisor of ten, natural number है भाई वन से लेकर टेन तक सारे, और सब डिवाइड करते हैं टेन को, तो ये सामने वाले से ही भैया यहाँ पर लिंक हो जाएगा। राजस्थान वाला तो ये साफ साफ दिख रहा है, R A J S T H N, Rajasthan कहाँ है letter of the word Rajasthan, ये रहा थर्ड, ठीक है। और टू और फाइव क्या है? X is a prime natural number, two भी प्राइम है फाइव भी प्राइम है, एंड डिवाइजर ऑफ टेन, तो ये सारे आपने मैच कर दिए। क्लियर है? आसान क्वेश्चन से चलते हैं आगे। अब बोला write the set of all vowels in the English alphabet which precedes Q. क्या है यार, तो यहां पर आपको बोल रहा है वो सारे वॉवल्स लिखो जो क्यू से पहले आते हों, तो सिर्फ एक ही तो वॉवल होता है जो क्यू के बाद आता है, और वो होता है इसके बाद आने वाला यू। ए ई आई ओ यू सारे वॉवल्स हैं, यू बस क्यू के बाद आता है, बाकी सब क्यू के पहले आते हैं। ये सारे आपने लिस्ट कर दिया, आंसर आ गया। क्लियर है? चलो, write the set of all positive integers whose cube is odd. तो भैया यहां पर एक बात याद रखना, हर ऑड नंबर का क्यूब ऑड आता है, इवन नंबर का इवन आता है। तो यहां पर आप लिख सकते हो वो सारे ऑड, वो सारे इंटीजर्स हैं जिनका क्यूब ऑड आएगा, सारे ऑड नंबर जिनका क्यूब ऑड आएगा, तो आप लिखोगे x such that x equals to 2n plus 1 n belongs to natural numbers।
ठीक है, n belongs to whole number कर दो, एक काम करो जीरो भी तो लाना है, फाइव वन भी तो लाना है। जीरो से स्टार्ट होगा तो टू इंटू जीरो हो जाएगा जीरो, जीरो प्लस वन हो जाएगा वन, तो x इक्वल्स टू वन भी एक ऐसा नंबर है जिसका क्यूब करोगे तो भी ऑड आएगा, वन ही आएगा। ठीक है, ये सारे वो नंबर्स आ रहे हैं आपके पास जिनका क्यूब जो होगा वो कैसा होगा, ऑड होगा। आप चाहो तो सारे ऑड नंबर्स को अलग से लिख भी सकते हो, one three five seven dot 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 dot, वो भी आपका आंसर सही होगा। ऐसे भी लिख दोगे तो भी आपका आंसर सही है, कोई दिक्कत नहीं। इन सबका क्यूब भी कैसा होगा, ऑड होगा। सारे ऑड नंबर का क्यूब ऑड ही होता है। अब write the set this in the set builder form, तो इसको भैया सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है। तो वन के अपॉन में टू है, टू के अपॉन में फाइव है, थ्री के अपॉन में टेन है, फोर में सेवेंटीन, ईजी है। आपको यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है वन का स्क्वायर वन होता है, उसमें ऐड कर दिया वन तो टू आ गया। टू का स्क्वायर होता है four, four plus one five, three का स्क्वायर होता है nine, nine plus one ten, four का स्क्वायर होता है सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस वन सेवनटीन, ऐसे सब में कर दिया इसने। मतलब ये क्या है, तो ये है भैया x such that x equals to n upon n square plus 1, n belongs to natural number। सबसे पहले तो n की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, तो n 1 से स्टार्ट होकर 7 तक जा रहा है। ठीक है, तो ये हमारा सेट है। N upon n square plus one, जब n 1 होगा तो 1 अपॉन 1 स्क्वायर प्लस 1 यानी कि 2, 2 अपॉन 2 स्क्वायर प्लस 1 यानी कि 5, ऐसे सारे नंबर्स आपके आ जाएंगे अप टू 7। तो क्लियर है ये बात, बहुत ही आसान सारे क्वेश्चंस हैं अपने यहाँ पर, करके आगे चलते हैं। चलो, तो इसी क्वेश्चन के साथ आपकी Exercise 1.2 जो है वो भी खत्म होती है। ठीक है, ऐसे ही सारी अगर आपको एक्सरसाइजेस देखनी, सारे सॉल्यूशन देखनी है तो भाई लाइक करो हमारे वीडियो को, ठीक है, शेयर करो इसको अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव के साथ, सबको बताओ कि आपने डिमांड किया और हमने आपके लिए वीडियो बनाया। ठीक है, और सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, और सब्सक्राइब जितने लोगों से करवा सकते हो करवाओ, यही हमारे लिए मोटिवेशन होता है। हम हर वो चीज़ करते हैं जो आप डिमांड करते हैं, तो इतना तो आपके साइड से बनता है कि नहीं। चलो तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ही सारे सीरीज क्वेश्चंस के मैं करते रहूंगा आप लोगों के लिए सॉल्व। तब तक के लिए bye bye, keep studying and take care.